दोस्तों, वॉलनट यह दवा जब लाइफ में कोई बहुत बड़े चेंजेस होते हैं तो उस situation में काफ़ी फ़ायदेमंद रहती है। Hello friends, welcome to my channel small big things. I am doctor Wagh और आज का हमारा टॉपिक है वॉलनट। दोस्तों, Bach Flower Remedies के इस फ्री हिंदी online course के सारे वीडियोस एंजॉय करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, उसे क्लिक करें, सारे वीडियो एंजॉय करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Million thanks to all my subscribers and viewers जो हमेशा मेरे वीडियोस देखते हैं और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करते हैं। दोस्तों, वॉलनट यह दवा जब लाइफ में कोई बहुत बड़े चेंजेस होते हैं तो उस situation में काफ़ी फ़ायदेमंद रहती है। लाइफ के ये जो बड़े चेंजेस होते हैं या situation चेंजेस होते हैं, उसमें कोई व्यक्ति को थोड़ी समय के लिए कुछ डिस्टर्बेंस होता है तो उस डिस्टर्बेंस को कोप अप करने के लिए यह दवा बहुत फ़ायदेमंद है। लाइफ के पुरानी घटनाओं में रहकर उन्हें ही एंजॉय करके या उनसे ही जुड़कर रहने में जो निगेटिविटी आती है, उसकी वजह से लाइफ के आगे आने वाले सिचुएशंस के लिए अगर लोग सही निर्णय नहीं ले पाते तो ऐसे situation में यह वॉलनट दवा बहुत ही काम की दवा होती है। लाइफ के बड़े बदलाव की वजह से जो आने वाला स्ट्रेस होता है, तनाव होता है, वह कम करने के लिए ये दवा काफ़ी फ़ायदेमंद है। एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करने के लिए, नई ज़िंदगी के भविष्य के टारगेट को अचीव करने के लिए इस दवा की एवरी स्टेप, एवरी टाइम बहुत मदद होती है, ताकि वह व्यक्ति अपने पुरानी समस्याओं को ओवरकम कर सके। पुरानी ज़िंदगी के आइडियाज़ को, इम्प्रेशंस को भूलने में यह दवा बहुत मदद करती है। लाइफ के बड़े चेंजेस, जैसे कि हम एग्जाम्पल लेते, कोई बच्चा अब जस्ट स्कूल में जाना शुरू करता है और उसे स्कूल में जाना पसंद नहीं होता, वो जाके बहुत रोता है, तो ऐसे situation में वॉलनट बहुत सहाय्य करती है। कोई लड़की शादी करके अपने ससुराल जाती है तो वहाँ एडजस्ट होने के लिए उस चेंज को एक्सेप्ट करने के लिए वॉलनट दवा बहुत हेल्पफुल होती है। अगर आप या आपके दोस्त विदेश जा रहे हैं और आपको मन में डर है कि विदेश जाके कैसे रहना है, तो विदेश जाने के बाद जो मनस्थिति होती है उसे कोप अप करने के लिए आप वॉलनट का सेवन कर सकते हैं। अगर किसी घर में किसी महिला या पुरुष की मौत होती है तो उसके पति या पत्नी या बच्चों को वह सिचुएशन एक्सेप्ट करके नए ज़िंदगी की तरफ बढ़ने के लिए इस लाइफ के बहुत बड़े चेंज को एक्सेप्ट करने के लिए, उसके साथ कोप अप करने के लिए वॉलनट यह दवा बहुत ही फायदेमंद रहती है। और इन लोगों में इस दुख से निकलकर नई ज़िंदगी की शुरुआत करने में उन्हें हर घड़ी सहाय्य करती है। डोज, जैसे कि मैंने पहले ही बोला है कि Bach Flower Remedy सिर्फ एक ही पोटेंसी में आती है, वो होती है थर्टी। वॉलनट थर्टी इस दवा का आधे कप पानी के साथ तीन ड्रॉप्स या ग्लोब्यूल्स में आप लेते हो तो तीन ग्लोब्यूल्स दिन में तीन बार आप लेते हैं तो इस अक्यूट फेज में आपको दो तीन दिन में ही रिजल्ट दिखने शुरू होते हैं। यह रिजल्ट कायम रखने के लिए आप अगर पंद्रह दिनों तक इस मेडिसिन का सेवन करते हैं तो आप बहुत ही आसानी से नए सिचुएशन को एक्सेप्ट करते हैं, पुरानी चीज़ें भूल जाते हैं। दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको यह वीडियो ज़रूर अच्छी लगेगी। Please share this video with your friends, colleagues and relatives too, और उनको अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत करने के लिए इस दवा के साथ मोटिवेट करें। And subscribe to my channel Small Big Things for regular updates. Bye bye.